कि अलो नमस्ते करें जो वेलकम बेंटो चैनल तेंक्यू सो मज़ और अलवन सपोर्ट विए ट्रॉस तेज यार 600 सब्सक्राइबर से ऊपर चले गए हम लोग और आज का वीडियो बहुत स्पेशल है क्योंकि आज हमारे पास जिगर भाई जो पार्ट के सौधा करें और काफी सारा इंफ्रमेशन मुझे दिया है अभी तक मेरे आरेस के जो जर्नी रहा आरेस के जो पार्ट लेने में रिश्टोर करने में मलब आरेस में जो भी मैंने अभी तक का जो भी पार्ट का कुछ सीन हो गया पार्ट चेये मेरको कुछ सजेशन चीए क्या कुछ अप्रेड करना यह करना है कॉनसे पार्ट कहां पर अच्छे मिलेंगे तो सारे इंफरमिशन अभी तक जिगर भै ने मुझे दिये तो आज हम लोग ऐसे ही मतलब आज यह एकटे हो गएते दुपयर को आज चेक करते हम लोग जिगर भै के रख्टार्ट फाइपीड फाइपीड को आज इंद्र फाइपीड वाले यह दिजान यह देशन आता इंका सिलिंडर देखने जाए तो सिलिंडर इस आई टू जो इंडिया का मिलता है इंडाय लिया था ना अपने इंडिया था इंडिया से ही एंड यहां पर है कैटलिक कर्णवर्टर वाला एक्साउस विच इस ओरिजिनल एंड जनियून फ्रॉम फाइस्पीड का 4TL 420 विच इस ओरिजिनल फाइस्पीड कार्बोरेटर टैंक इन्हो यहां पर देखने जाए तो आर्पेम का भी कंवर्जिन किया हुआ है क्योंकि 135 फोर स्पीड या फाइस्पीर दोनों में रपीम नहीं आता था तो विच हैस बिन पोटेड एंड पोट कर क्या क्या किया है अर्पेम के बल वरम वरम सब डालके प्रॉपली कंवर्ड किया है फंक्शनेबल प्रॉपली यह जो आप जेकरों इगनिशन स्विच विच इस अलसो हैस बिन रिप्लेट फ्रॉम आर्ट जड क्योंकि 135 के अंतर यह वाला स्विच नहीं आता था यह वाला इगनिशन यह आता था तरेक्ली और एक बात इसके अंतर डाले हुए ग्लैडिटर क के सस्पेंशन्स क्रेडिटर का डेस्क हेंडल बार डी 350 वाला डाला है इनसे इंस्पाइड होके मैं अब जिगर भाई से मंगवाया था मैंने तो मेरा क्रोम वाला इन्होंने पूरा ब्लैक कर दिया है सीट इंस्पाइड है आडी 350 के लुक्स के जैसे यह लॉंग केरियर है विच अलसो हैस बिन इंपोर्टेड फ्रॉम गुड सोर्स मैंने भी मही से इंपोर्ट कराया था था इसको जिगर भाई ने किया है पोर्ट एक मोहिद भाई नवसारी है इनके काफी अच्छे उनको काफी अच्छा एक्स्पीरियंस है इंटु डैट आरेक सीरीज और टू श्रोक के बारे में अब क्या बता हो कि अब पोर्ट करने के बाद क्या दिफरेंस लगा आपको और अ मैंने आइटू लिया था करीबन दो साल पहले उसके बाद फिल नहीं हो रहा था ऐसे के जिस लाइक हमें फाइस पीड चला रहे हैं ऐसा लग नहीं रहा था तो मेरे दोस्ते मोहिद भाई मैंने उनसे बात करी सर जी मेरे गाड़ी में ऐसा ऐसा प्रॉब्लम है जो मुझे पॉटीन कर चैछा नहीं मिल रहा है, उन्होंने हालका सा, कमपनीं वेरियेशन मुझे बताया कि हमारी जो फाइट सपीड थी और अई2 के जो ब्लॉक है बराबर है उसमें हलका सा वेरियेशन होता है वह उन्होंने पॉर्टिंग करके मुझे रिसॉल करके दिया है उसके बाद मुझे फिल लगा है कि एक्टिल फाइश्पीड में चला रहा हूं और यह बनाने में अपको टोटल खर्चा कितरा वा था पॉर्टिं अब अब आप देख सेथा और सारे सारे स्टेंलेस्टील एसको डालने का फाइदा यह होता है कि कभी आपके पर प्रचा कुछ काइम के बाद लगने का चांसिस नहीं रहता है मेरे मैंने भी डाले हुआ अभी तक आई डून आप अनी कंप्लेंट अभी सब दोना बाकि द आप यह जो आपने सेंड ब्लास करा हुआ है उसके ऊपर पेंट किया हुआ है वह ग्लॉसी फिनिश नहीं है अल्रडी सेंड प्लास किया हुआ है इसको मैंने कुछ नहीं किया है बाकि अधर पार्ट कोलर ऑके सेंड ब्लास करके उसके बाद पावडर कोटिंग किया हुआ है सब बनाना में 40,000 खर्चा हो गया चालेश करीबन पहुंच पर आप कितने ताइम से आरेक्स कर रहा है मैं करीबन बाइस साल से यह 2000 का मोडल है और एक दूसरी इंट्रेस्ट्री बतातो मैं जिगर भाई को ए अचानक से बात किये फिर बाइक डूंडा बाइक देखा हम लोग ने फिर बाइक लिया लेक बैक इन 2014 तो इस बीन 6-7 अगर आपको कुछ पार्ट्स रिलेटेड कुछ इश्यू है अगर आपको कुछ पार्ट्स चाहिए तो जीगर भाई का इंस्ताग्राम आडी में दाल आप डारिकली उनको डियम करना परेशान मत करना डारिकली डियम करना अगर जन्यूनरी अगर इफ यूर रिक्वार सम्तिंग विच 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 इस नॉट अविलेबल इन यूर रीजिन तो आप जीगर भे को मैसेज करें अगर उनसे बन सकता है तो वो हेल्प करेंगे कर दिए झाय दो कमेंट लाइक शेर सुस्क्राइब मुड़ा र्वार भार इस नुट याट दिए था जाय माँट विच मत वित्वार अधर्या यूर्टाइए निवच विच विच कैना इस इस स्पॉराइब आख दोन्यूर गवारव अड़स हैं पार्वार दिए कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दो कर दिर के दो कर दो कर दो कर दो झाल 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 झाल